मानने सदर्शकन मुझे आपको सुचित करना है कि आज सदन में विशिश दिर्गा में मलावी गनराज के संसिदी शिष्ट मंडल के सदर्श विराजमान है मैं अपनी ओर से तदा सदन के सभी मानने सदर्शों की ओर से भारत की यात्रा पर आए हमारे सम्वानित अथिती मलावी गनराज की नेशनल एसेंबली की अद्धिक्षा महामें सूसरी केथिन गोटा निहारा और वहां के संसिदी शिष्ट मंडल के सदर्शों का सागत हम अभ मलावी गनराज के संसिदी शिष्ट मंडल का भारत आगवन रईवार 30 जुलाई 2023 को हुआता शिष्ट मंडल के सदर्शगन दिल्ली के अत्रिक्त आगरा की यात्रा भी करेंगे उनका शुक्रवार दिनाग चार अगस 2023 को भारत से प्रस्तान होगा हम अपने देश में उनके सुकत और सपल प्रवास की कामना करते हैं उनके माद्यम से हम मलावी गनराज की संसर्थ वहां की सरकार और वहां की मित्वत जनता को अपनी बधाई और सुपकामनाय प्रेशिद करते हैं क्योशन नमबर 141 सुनिल कुमार मंडाल है अंटर बर मेंबर है निभी बोलेगा ना अब है इस एक पार अब है अब अब आध्य मंत्रीजी एक विपरांस कि अगया है मालेवास निशीकान दूबे, क्यूशन नमबर 142 माने सदशे, माने अध्यक जी, मैं आपके माध्यक से माने प्रभार मंत्री जी को और माने शिक्षा मंत्री जी को नई सिक्षा नीती के लिए बढ़ाई देता हूँ कि उन्होंने बरसों बाद मैकाले की सिक्षा पददी को बदलने का काम की माने अध्यक्ष महोदे, सिक्षा की जो समस्या है जो 374 जो बैकवर्ड डिस्टिक का लिस्ट जो है माने शिक्षा मंत्री जी ने मुझे दिया है उसके पीछे जो दो रीजन है सर, वो दो रीजन ये है कि राजी का जो बोड है वो अलग है और CBSE बोड अलग है जो नौकरी पाते हैं बच्चे वो CBAC या ICAC बोर्ट के लोग होते हैं और जो राजियों का जो बोर्ट है वो उस तरह से सिख्षा में पौप अप नहीं कर सकता है दूसरा पैसा खर्च करने के बाद भी मैक्सिमम जितने स्कूल राजी सरकार चला रहे हैं कर मेरे जारखंड में सर उसमें सिख्षकों की भारी कमी है दूसरा रूसा से जो पैसा देते हैं जो मानने मंत्री जी ने कहा है बिल्डिंग तो रूसा से बन जाता है लेकिन सिख्षक नहीं है और शिक्षक में कारन स्कूल में पढ़ाई वा रही है ना कॉलेज में पढ़ाई हो रही है इन दोनों चीजों के लिए माननी प्रदानमंत्री जी मुझे पता है कि ये concurrent list में है माननी प्रदानमंत्री जी की जो नहीं सिक्षा निती है उसमें भारत सरकार कैसे इस 344 डिस्टिक को एजुकेशनली फॉरबट बनाई अध्यक्स मोदे बारत ये सदेश्य ने सही कहा है सिख्ष्या एक कंकरेंट लिस्ट में नामांकित विश्य होने के कारण भारत सरकार की दाई तो रहती है आर्थिक अनुदान देना लेकिन उसकी क्रियान विन करने की दाई तो मूलत और राज्य सरकार के है लेकिन ये सारे के बावजूद अभी अभी जैसे पर्शू पदान मंतरी जी ने भारत में स्कूलों को और आगे बढ़े पी-एम स्री स्कूल की 6207 स्कूल को पहला किस्ति भी आर्थिक अनुदान दिया लेकिन अध्यक से मुहद्यों ये बात हमारी जो सिम्हिय ब्यवस्ता में दाईत्व बंटवारे की ब्यवस्ता है उसमें राज्यों का ही दाईत्व है जिम्मेमारी है उसको क्रियान विन करने के लिए मैं सजस्य जी की चिंता को ग्रहन करता हूँ मैं उन राज्यों के साथ फिर भी बात करूँ है भारत सरकार की योजना है राष्टिय शिक्षा निति को ज्यान में रेकते हुए कैसे शठीक रियानों हो अनिय अध्यक जी दूसरा जो सिक्षा को बढ़ाने का एक बड़ा वीरा उठाया है माने प्रधारमत्री जी ने वो सेंट्रल स्कूल सेंट्रल कॉलेज ये सब बनते हैं लेकिन हमने देखा हमेशा ही जो लिस्ट हमको मिली है सब इसमें 12 ऐसे जिले हैं जहारखंड के जो की एजुकेशनली बैकवर्ड है और वो सभी एस्परेशनल डिस्टिक भी है जो भार सरकार का मापदंड 112 है और वो सारे के सारे जिले छे संथाल परणा के हैं एक जो मानने है सिक्षा राज्यमंत्री है पूर्णा जी उनका चेत्र है जो हमसे सटा हुआ है और गिरिडी है त आज जी की राजदानियों में बन जाता है मेरा आपके माध्यम से मंत्री जी से यह अगरा भी है और यह प्रस्ण भी है कि क्या आप इस लिस्ट को देखते हुए संथाल परणामे सेंट्रल इंवर्सिटी के कि काई या जो रांची भी स्मिध्याले सेंट्रल इंवर्सिटी है उसका एक केंपस खोलेंगे जिससे की हम अपने तरफ से जो है सिक्षा को बनावा देखाए अध्यक्स मोहदे अभी फिर मैं बिनमरता से कहना चाहूंगा यह इनवर्सिटी या चेंट्रल स्कूल करने की जो प्रक्रिया है उसमें राज्यों की एक प्रमुक जिन्मेवार लेकिन मैं आधरेने सदेश्य को अस्वस्त करना चाहूंगा अभी जो नया पी एम उसा प्रधान मंत्री उच्चातर शिक्ष्ण अभियान रूसा की जो नया संस्करण 23-24 से 25 सबिस तक चलेगा इसमें प्रदेशों की आकांखी जिले को अस्परेशनाल जिले को राथमिता यह दिए जाएगी है है और रदभ अधर एक्षिंट अधर जचान पाद सब्सक्राइब को जो चाहच ऑट जो खेक तदेश्च्ट सफरी एक्लवेश प्रदेश्य कान प्रदेश्च्ट आधरेकर इसमेट्वेश की जोन में तरिष जोन में इट उन्ट क्वेश्य कंष्ट अध्यक्स मोहदे एकलब्या स्कूल की दाईतों भारत सरकार की जनजाती कल्यान विभाग की दाईतों में मैं चित्तूरवाला जानकरी मैं मेरे सहयोगी मंत्री जी को चर्चा करके उनको अभगत करा देंगे सिरी राके सिंग्जी क्यूशन नमबर 143 अनिया अध्यक जी सबसे पहले को मैं माननी प्रधान मंत्री जी के प्रति आभार प्रकट करना चाहता हूँ जिनके संकल्प और जिनकी दूर दरश्टी से भारत आज इंग्लेंड जैसे विक्सित देश को भी पीछे करके विश्व की पांचवी अर्थवस्था बन गया और आने वाले कुछ समय में विश्व की तीसरी अर्थवस्था बनने की ओरा मग्रसर है मेरे दोनों प्रश्ट में एक साथ ही पूछ लेता हूँ प्रश्ट ये है महुदे कि अर्थवस्था के मुल्यांकन को लेकर समय समय पर रेटिंग एजन्सियां अपने आकड़े जारी करती है ये उप्यूक्त हैं या नप्यूक्त हैं ये अलग बात है लेकिन हमारी अर्थवस्था का पदर्शन बहतर हो बहतर दिखे इसके लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है और दूसरा प्रश्ट है कि यदि हम ये मानते हैं कि हमारा पदर्शन बहतर है तो ऐसा मानने के पीछे हमारे क्या मापदंड या क्या अधार है धन्यवाद अद्धिक जी जो कहीं न कहीं हजारों वर्ष पुलाने थे और चर्चिल का सिगार के एसिस्टेंट जैसे भी कानून थे ऐसे हजारों कानून को हमने समाथ किया ताकि सरलीकर हो सके One Nation One One Nation One टेक्स की हिसाब से जीस्टी लागू किया सफलता पूरवक और इंकम टेक्स में जो समस्याएं थी फेस्रेस की सफलता पूर्वक लाए गया, ओहीं पर पियालाई स्कीम लाई गई, राश्टिया मुद्धिकरों पाइपलाइन को लाए गया, टीम गती सक्ती का सुभारम किया गया, इस संद्चना सुधारों के अथरिक्त भारत सरकार न यहां तक दूसरा सवाल है कि किस आधार पर हम कह रहे हैं, कि 2022 में इसके पहले जब कोविड की महामारी पूरे दुनिया पे चायी थी, उसमें भारत भी अच्छूता नहीं था, लेकिन उस समय भी अगर देखें, तो 2022 में वास्तिविक जीडीपी, जो साथ दस्मनों की दर् विकास के दारान, दुनिया के सबसी तेज बड़ती हुई अर्थ वह वीतर है, इस प्रकार भारतिय वे शिवर्षूता की ग्रोथ रेडट काफी अच्छी है, विकास की अर्थ वेवस्ता की तुलना में भारत में व्याद द्रैबी वहतर है, जहांत टक दालर के मुकाबले वेनमित दर की बात कहें चाये वो जापानी एन हो चाये कोरियन एन हो इन एसियाई मुझ्डाओं की तुन्ला में भारत के रुप्या पेच्छे कृत इस्थिर रहा है और इसी तरह अगर भारत को ग्लोबल इनुवेशन इंडेक्स में देखें तो चालिसमें स्थान पर पहु प्रति भूतियों के प्रति निवेशों का अकर्शन बढ़ा है और भारती अर्थ विवस्था के सभी संकेत्र जो हमारे सभी संकेत्र तक हैं अच्छा परदसन कर रहे हैं और इसी अधार पे मैं कह सकता हूं कि भारती अर्थ विवस्था अच्छा ही नहीं बहुत ही सांदा प्रश्टिकार्मी चनाना चाहते हैं